जय भीम साथियों, मैं हूं SumitChauhan और आप देख रहे हैं The Shudra. Hashtag DalitLivesMatters with SumitChauhan में आपका स्वागत है। आप पिछले कई दिनों से सुन रहे होंगे कि महिलाओं के साथ, खासकर दलित महिलाओं के साथ दरिंदगी की सारी हदें पार की जा रही हैं। इसी तरह की एक और खबर आज बिहार से आई। वही बिहार जो इस समय चुनावी मौसम में रंगा हुआ है। चुनावी मौसम में सियासी पारा सातवें आसमान पर है, लेकिन फिर भी दलित महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं। बिहार के बक्सर जिले में एक दलित महिला के साथ हैवानियत की सारी हदें पार कर दी गई। आप The Shudra की वेबसाइट पे इस खबर को पढ़ सकते हैं। दरअसल बिहार में एक दलित महिला से दरिंदगी की गई है और उसके पाँच साल के बच्चे को मार दिया गया, उसकी हत्या कर दी गई और उसके बाद इस महिला से सात लोगों ने गैंगरेप किया। ये वारदात बक्सर से, बक्सर में हुई है और बक्सर में जो मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से हम आपको बता रहे हैं, ये महिला अपने छोटे बच्चे के साथ बैंक में कुछ पैसे जमा करने गई थी। शनिवार को ये पैसे जमा करने गई थी, लेकिन गांव के ही कुछ लोगों ने जो घात लगाकर बैठे हुए थे वो इस महिला को खींचकर जंगल में ले गए। पहले महिला के बच्चे को, जो जिसकी उम्र सिर्फ पाँच साल थी, उस बच्चे को हाथ पैर बांधकर नदी में फेंक दिया गया। जी हाँ, आपने सही सुना, उस बच्चे के, उस मासूम के हाथ पैर बांधकर नदी में फेंक दिया गया और फिर उस महिला को भी इस दरिंदगी का शिकार बनाया गया और हैवानियत के बाद महिला को भी हाथ पैर बांधकर नदी में फेंक दिया गया। रविवार सुबह करीब साढ़े तीन बजे किसी ने जब महिला की चीख सुनी तो उस महिला को बचाया गया, लेकिन बच्चे की मौत हो चुकी थी। तो ये खबर आज बिहार के बक्सर से आई है। चुनावी मौसम है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नारे लग रहे होंगे, महिला सुरक्षा पर तमाम तरह के नारे लग रहे होंगे, दावा किया जा रहा होगा कि बिहार को महिलाओं के लिए सुरक्षित बनाएंगे, लेकिन इसी बीच ये जो खबर आई है ये झकझोर देने वाली है। इसी खबर पर बिहार में हुई इस एक बड़ी वारदात पर सियासी पार्टियों ने भी कुछ इस पर टिप्पणियां की हैं। आपको वो भी पढ़ाते हैं कि इसके बारे में बारे में सियासी जगत के लोगों ने क्या कहा है। इसमें पप्पू यादव जो कि जन अधिकार पार्टी के अध्यक्ष हैं, उन्होंने लिखा है कि बक्सर की जो घटना है वो नीतीश और भाजपा सरकार के मुंह पर तमाचा है। हाथरस के बाद बक्सर में हुई घटना के बाद वही लोग बीजेपी जदयू को वोट देंगे जिनका बलात्कारियों से रिश्ता होगा। तो पप्पू यादव सीधा नीतीश कुमार और बीजेपी की गठबंधन सरकार को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं। वहीं इसके बाद बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने भी इस वारदात पर टिप्पणी की है और बिहार सरकार को सवालों के घेरे में खड़ा किया है। उन्होंने लिखा है, बिहार में विधानसभा आम चुनाव के दौरान भी गैंगरेप व हत्या आदि की हो रही लगातार जघन्य घटनाएं अति दुखद और अति चिंताजनक हैं। इन घटनाओं से स्पष्ट है कि वहां जंगल राज चल रहा है। चुनाव आयोग का इसका संज्ञान लेना चाहिए। तो मायावती कह रही हैं कि बिहार में इस समय पर जंगल राज चल रहा है, क्योंकि आप देखेंगे कि जो मीडिया है वो लगातार चलाता रहता था कि जंगल राज जहां पर गैर बीजेपी सरकारें होती थी वो उसको जंगल राज कहता था, लेकिन क्योंकि बिहार में बीजेपी सत्ता में शामिल है, जेडीयू के साथ मिलकर सरकार चला रही है, तो अब वहां पर जंगल राज नहीं कहा जाता है। ये भी आपको देखना होगा। इसके अलावा चंद्रशेखर आज़ाद ने भी इस पर टिप्पणी की है और उन्होंने लिखा है कि बहन बेटियों के साथ सुशासन बाबू जो हैं उनके राज में अत्यंत भयावह घटनाएं हो रही हैं और बहुत ही बुरी स्थिति है। तो कुल मिलाकर सियासी जगत के लोगों ने नीतीश कुमार को कटघरे में खड़ा किया है। जो नीतीश कुमार इस समय चुनावी रैलियों में जुटे हुए हैं, लगातार कैंपेन कर रहे हैं और दोबारा एक बार फिर से मुख्यमंत्री बनने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनके राज में इस घटना ने एक बड़ा सवाल खड़ा कर दिया है। अगर आप ये पूरा घटनाक्रम देखें तो दलित महिलाओं के के साथ लगातार पिछले दिनों में इस तरह की वारदातों में बढ़ोतरी हुई है। लगातार इस तरह की वारदातें बढ़ी हैं, चाहे वो आ, आप देखें बलरामपुर में देखें, हाथरस में देखें, लगातार इस तरह की वारदातें सामने आ रही हैं। तो जो डेटा है, आंकड़ों के ज़रिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि किस तरह से दलित महिलाएं जो हैं इस समय इस देश में दरिंदगी का शिकार हो रही हैं। तो ये देखिए, ये इंडिया टुडे ग्रुप का जो डेटा है, उन्होंने ये डेटा एनसीआरबी के आधार पर बनाया है और इस डेटा के आधार पर उन्होंने लिखा है कि ten Dalit women raped every day in India, यानी हर दिन हर दिन 24 घंटे में करीब 10 दलित महिलाओं के साथ रेप या फिर गैंग रेप की वारदात को अंजाम दिया जाता है। तो ये डेटा हैरान कर देने वाला है कि किस तरह से दलित महिलाओं के साथ बर्बरता की जा रही है। अब ये देखिए कि ये जो केस हैं वो वो केस हैं जो किसी पुलिस स्टेशन में दर्ज होते हैं। जाने ऐसे कितने केस होंगे, जाने ऐसे कितने मामले होंगे जो पुलिस स्टेशन की चौखट तक पहुंच ही नहीं पाते होंगे, उनकी एफआईआर दर्ज ही नहीं की जाती होगी। तो इस तरह से ये लगातार इस तरह की घटनाएं आ रही हैं। दलित महिलाएं खासकर इस दरिंदगी का शिकार इसलिए होती हैं क्योंकि उनकी जाति के वजह से जो जातिवादी गुंडे हैं उनको लगता है कि वो आसान शिकार हैं। लेकिन इसके अलावा जो महिलाएं हैं, जो खासकर पूरे देश में जो महिलाएं यूपी, बिहार या फिर राजस्थान किसी भी आप स्टेट में देखेंगे तो महिलाओं की स्थिति एक जैसे ही है। वहाँ पर हर जगह पे उनके साथ इस तरह की बर्बरताएं हो रही हैं। एक और खबर यूपी से आज आई है जिसमें झांसी में ये पॉलिटेक्निक कॉलेज है और उसके पॉलिटेक्निक कॉलेज कैंपस के अंदर एक सत्रह साल की लड़की के साथ गैंगरेप की वारदात को अंजाम दिया गया है। जो इस मीडिया रिपोर्ट में लिखा है कि जो लड़की है वो अपने किसी दोस्त के साथ वहाँ पर पॉलिटेक्निक कॉलेज के पास थी, लेकिन पॉलिटेक्निक कॉलेज के ही करीब एक दर्जन छात्रों ने लड़की को घेर लिया और वो खींचते हुए उसे कॉलेज में ले गए और कॉलेज के अंदर ही, कैंपस के अंदर ही उसके साथ दरिंदगी की गई। हैरान करने वाली बात यह भी है कि जिस समय इस बच्ची के साथ ये वारदात कैंपस में हुई, उसी कैंपस में पीसीएस का एग्ज़ाम चल रहा था। पीसीएस एक बहुत बड़ा एग्ज़ाम होता है और उसके लिए तमाम सुरक्षा इंतज़ाम किए जाते हैं और इसमें तमाम पुलिस के इंतज़ाम हो या फिर जो दूसरी सिक्योरिटी एजेंसीज होती हैं वो तैनात की जाती हैं। उसके बावजूद, यानी वो कैंपस में मौजूद थी, सुरक्षा हो रही थी, लेकिन उसके बावजूद एक बच्ची के साथ दरिंदगी कैंपस में की गई। तो ये हैरान कर देने वाली खबरें हर दिन आ रही हैं। हर दिन इस तरह की दुखद खबरें आ रही हैं। तो हमारी सरकारों को जो सिर्फ सत्ता में बैठी हैं, जो सिर्फ सत्ता के लिए ही काम कर रही हैं, नारे चुनावी देती हैं, चुनावी वादे करती हैं, लेकिन असल में हालात क्या हैं वो आपके सामने हैं। तो इस तरह से मुझे लगता है कि भारत में महिलाओं के लिए असुरक्षित माहौल बढ़ता ही जा रहा है और उसमें दलित महिलाएं तो ज़्यादा इस दरिंदगी का शिकार होती हैं। तो आप देख रहे थे The Shudra. अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो आप हमारे चैनल पर आकर वीडियो ज़रूर देखें। जय भीम, जय भारत।